नमस्कार, नागपुर हलचल में आपका स्वागत है। तो आइए नजर डालते हैं नागपुर की विविध हलचल पर।
नागपुर महानगर पालिका द्वारा संचालित शहरी बेघर निवारा में भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की 131वीं जयंती मनाई गई। इंदौरा परिसर स्थित बुद्धिस्ट शहरी बेघर निवारा केंद्र में परमात्मा एक बहुउद्देशीय शिक्षण संस्था द्वारा डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की जयंती बड़ी धूमधाम से मनाई गई। इस कार्यक्रम में सबसे पहले महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा को माल्यार्पण किया गया। कार्यक्रम में संस्था अध्यक्ष भास्कर पराते ने उपस्थित मान्यवरों का मार्गदर्शन किया। कार्यक्रम में मुख्य रूप से संस्था अध्यक्ष भास्कर पराते, पूर्व पार्षद ममता अंडर सहारे, महेश अंडर सहारे, व्यवस्थापक Yashwant Pande, caretaker Laxmikant under Sahare, caretaker Preeti Indurkar, doctor Anita Khaparde, Vasudev Borkar, Badal Bagde, Pramod Chahade, Hari Kamle, Surendra Ramteke, Ramprasad Devrukhkar उपस्थित थे। नागपुर शहर जिला कांग्रेस कमेटी के एक प्रतिनिधि मंडल ने 0 माइल पहुंचकर संविधान चौक तक पैदल चलकर बाबा साहेब की जय घोषणा देते हुए महान समाज सुधारक, भारतीय संविधान के रचयिता भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की 131वीं जयंती पर उनके पुतले पर माल्यार्पण कर विनम्र अभिवादन किया। इस अवसर पर शहर कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष व विधायक विकास ठाकरे, एडवोकेट अभिजीत वंजारी, महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी के महासचिव व उद्योग व वाणिज्य सेल के अध्यक्ष अतुल कोटेचा, सचिव संजय महाकालकर, पूर्व नगर सेवक प्रशांत धवड़, रमन पैगवार, बंडोपंत टेंभुर्णे, डॉक्टर गजराज हटेवार, डॉक्टर प्रकाश ढगे, अल्पसंख्यक अध्यक्ष इरशाद अली, डॉक्टर सेल के अध्यक्ष सुधीर आघाव, ब्लॉक अध्यक्ष ज्ञानेश्वर ठाकरे, प्रमोद ठाकुर, गोपाल पट्टम, अशोक निखाड़े, महेश श्रीवास, प्रसन्ना जिचकार, संजय सरायकर, रजत देशमुख, चंद्रकांत हिंगे, सेवादल के अध्यक्ष प्रवीण आगरे, रीमा चौहान, भावना लोणारे, संजना देशमुख, स्नेहा निकोसे, विवेक निकोसे, मनोज नौकरकर, मनीष उमरेडकर, एडवोकेट अभय रणदिवे, सुनील दहीकर, स्नेहल दहीकर, राजेश खानूरकर, बरकतुल्लाह जुनैद अहमद, परवीन बोरकर, रतन चौहान, राजाभाऊ चिलाटे, रश्मि धुर्वे, धनराज सर्वे, सपना घाटे, रामगोविंद खोबरागड़े, विपुल गजबिये, वंदना मेश्राम, धर्म पाटिल, वंदना चाहंदे, अंजना मडावी, आकाश तायवाड़े सहित बड़ी संख्या में पदाधिकारी एवं कार्यकर्तागण उपस्थित थे। पूर्व नागपुर में विधायक कृष्णा खोपड़े की अध्यक्षता में भाजपा अनुसूचित जाति मोर्चा ने भारत रत्न डॉक्टर भीमराव आम्बेडकर की जयंती के अवसर पर उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर नमन किया। भाजपा पूर्व नागपुर अनुसूचित जाति मोर्चा अध्यक्ष अरविंद उर्फ बाला वानखेड़े के सानिध्य में ये कार्यक्रम हुआ। इस अवसर पर भाजपा महाराष्ट्र प्रदेश मंत्री धर्मपाल मेश्राम, भाजपा पूर्व नागपुर अध्यक्ष संजय अवचट, भाजपा नागपुर शहर महामंत्री नरेंद्र बोरकर, भाजपा महाराष्ट्र प्रदेश प्रवक्ता चंदन गोस्वामी, चेतना टांक, मनीषा धावड़े, कांता रारोकर शर्मा, भाजपा पूर्व नागपुर मीडिया प्रमुख मनोज अग्रवाल, सुधीर दुबे, नरसी पटेल, महेंद्र राउत, अजित कैशल, इंद्रजीत वासनिक, नामदेव ठाकरे, वैशाली फुलझेले, अविनाश ठोसर, संजय वानखेड़े, अभय मोदी, नरेश चिरकारे, आशीष मर्जीवे, सुनील आकरे, प्रवीण कामले, कपिल मेश्राम, अनिकेत शेंडे, कुंदन नितनवरे, रुपेश मेश्राम, विजय ढोले, आशाबाई बोरकर, विशाल कोल्हापुरे, हितेश जोशी, मनोहर चिकटे, सारिका ताटे, सुरेंद्र समुद्रे आदि उपस्थित थे। नामदेव नगर गार्डन कावरापेठ में परिसर की योग समिति व परिसर के नागरिकों ने मिलकर बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव आंबेडकर का 131वां जन्मदिन धूमधाम से मनाया। इस अवसर पर बाबा साहब के चित्र पर माल्यार्पण कर उनके योगदानों को याद किया गया और देशवासियों को शुभकामनाएं दी गई। मिठाई वितरण किया गया। कार्यक्रम के सफलतार्थ योग प्रचारक सूर्यकांत बारापात्रे, योग शिक्षक प्रदीप पाखोड़े, योग शिक्षिका किरण गजबिये, अनिशा खान, सुनंदा देशपांडे, पार्वता मोहाड़ीकर, रेखा डोंगरे आदि ने प्रयास किया। कांग्रेस अल्पसंख्यक विभाग की ओर से शांतिनगर में भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर की 131वीं जयंती के उपलक्ष्य में उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया गया। इस अवसर पर नागपुर कांग्रेस अल्पसंख्यक विभाग के शहर अध्यक्ष इरशाद अली, राजेश खानोरकर, एकनाथ वासनिक, संध्या गजबिये, प्रवीण बोरकर, विनोद वासनिक, शुभम वासनिक, रतन चौहान, बरकतुल्लाह, जुनैद अहमद, शहबाज खान, शेख जाबिर आदि मुख्य रूप से उपस्थित थे। महामानव डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर की 131वीं जयंती निमित्त संविधान चौक स्थित उनकी प्रतिमा पर माल्यार्पण कर राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ द्वारा विनम्र अभिवादन किया गया। इस अवसर पर राजेश लोया, संघ चालक, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ नागपुर महानगर, राजेंद्र उमाले, प्रांत सहकार्यवाह विजय राठौड़, प्रांत समरसता प्रमुख रविंद्र बोकारे, कार्यवाह राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ नागपुर महानगर, उदय वानखेड़े, दिनेश गौर, महानगर सहकार्यवाह अनिल भारद्वाज, भाग संघ चालक सदर भाग डॉक्टर संजय कृपलानी, नगर संघ चालक सदर डॉक्टर सुधाकर इंगले, समरसता गतिविधि संयोजक डॉक्टर शंकर वानखेड़े, समरसता सह संयोजक अनूप पाटिल, सद्भावना प्रमुख तथा अन्य स्वयंसेवकों ने पुष्पार्पण कर विनम्र अभिवादन किया। 131वीं आंबेडकर जयंती पर सहकार्य मंच ने भारत रत्न डॉक्टर भीमराव आंबेडकर के प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें नमन किया। प्रथम अभिवादन कर माल्यार्पण किया गया। डॉक्टर भीमराव आंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल 1891 में हुआ। इस अवसर पर पूर्व नगर सेवक व भाजपा नागपुर शहर महामंत्री नरेंद्र उर्फ बाल्या बोरकर, मनोज अग्रवाल, महेंद्र कटारिया, भाजपा एनजीओ आघाड़ी नागपुर शहर अध्यक्ष नरेश जुम्मानी, पूर्व नगर सेवक हितेश जोशी, हरेश्वर रारोकर, मधुसूदन सारडा, संदीप साबू, सुरेंद्र समुद्रे, नरसिंह पटेल, जेपी शर्मा, विजय अग्रवाल, जेठा खंडवानी, अनिकेत शेंडे, नरेश चिरखारे, अतुल मानेकर आदि मुख्य रूप से उपस्थित थे। ऊर्जा मंत्री और जिले के पालक मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने गुरुवार को सुबह 10 बजे दीक्षा भूमि पहुंचकर भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर की 131वीं जयंती पर अभिवादन किया। उन्होंने सबसे पहले बाबा साहेब के पवित्र अस्थि कलश की परिक्रमा की। इसके बाद उन्होंने डॉक्टर आंबेडकर की प्रतिमा के समक्ष अभिवादन किया। उनके साथ कलेक्टर आर विमला, मनपायुक्त राधाकृष्णन बी, दीक्षाभूमि स्मारक समिति के सचिव डॉक्टर सुधीर फुलझेले उपस्थित थे। इसी दौरान मीडिया से बात करते हुए उन्होंने कहा कि डॉक्टर बाबा साहेब आंबेडकर राष्ट्र को सर्वोपरि रखने वाले दूरदर्शी नेता थे। ब्रिटिश आयोग ने जब उनसे पूछा था कि आप किस धर्म या समूह का नेतृत्व करते हैं, उस समय उन्होंने स्पष्ट किया कि पहले मैं भारतीय हूँ, फिर मैं हिंदू, मुस्लिम, बौद्ध, सिख, ईसाई हूँ।
इस प्रकार उन्होंने हमेशा ही राष्ट्र का समर्थन किया। वे बहुत ही अध्ययनशील और बुद्धिमान नेता थे। वे भारतीय संविधान के निर्माता है। आज उनका जन्मदिन भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में मनाया जा रहा है। भारतीय संविधान के मूर्तिकार भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की जयंती के अवसर पर मनपायुक्त राधाकृष्णन बी ने उनकी तस्वीर पर माल्यार्पण कर उनका अभिवादन किया। इस अवसर पर उपायुक्त निर्भय जैन, उपायुक्त रविंद्र भेलावे, उपायुक्त अशोक पाटिल, उपायुक्त विजय हुमने, मुख्य अग्निशमन अधिकारी राजेंद्र उचके आदि उपस्थित थे। इसके अलावा संविधान चौक में स्थित डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की प्रतिमा पर भी मनपायुक्त राधाकृष्णन बी और अपर आयुक्त राम जोशी ने माल्यार्पण कर अभिवादन किया। सेंट्रल एवेन्यू गांधीबाग स्थित कलासागर चित्रकला महाविद्यालय नागपुर में भारत रत्न डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर की 131वीं जयंती मनाई गई। कार्यक्रम का आयोजन संचालक अध्यक्ष प्रोफेसर गोपाल पट्टम ने किया। शुभारंभ वरिष्ठ कांग्रेस नेता उपाध्यक्ष रमन पैगवार के हस्ते दीप प्रज्वलित कर एवं पुष्पमाला अर्पण कर किया गया। प्रस्तावना शहर कांग्रेस कमेटी के महासचिव महेश श्रीवास ने किया। अतिथियों का स्वागत शहर महासचिव रवि गौर ने किया। युवा कांग्रेस के उपाध्यक्ष वसीम खान ने बाबा साहब के जीवन पर प्रकाश डालते हुए युवाओं को मार्गदर्शन किया। वरिष्ठ कांग्रेस नेता राजा चिलाटे ने भाषण प्रस्तुत किया। विशेष परिश्रम युवा नेता अतुल नवनागे, राजेश पेंदाम, शिवकुमार बाथो, मानव सेवा सुरक्षा संघ के लक्ष्मीकांत केसरवानी ने किया। आभार प्रदर्शन व अल्पोहार वितरण शहर कांग्रेस कमेटी के उपाध्यक्ष आशीष दीक्षित ने किया। राज्य में बिजली उत्पादन के लिए कोयलों की कमी से राज्य लोड शेडिंग की ओर बढ़ रहा है। राज्य के कई बिजली संयंत्रों के पास 2 से 3 दिनों के लिए कोयले की आपूर्ति के लिए पर्याप्त स्टॉक है। बिजली उत्पादन के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण कोयना बांध में 17 से 18 दिनों के लिए पर्याप्त पानी का स्टॉक है। दरअसल आज पूरे देश में बिजली संकट है। ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने कहा कि अब कोरोना का असर लगभग खत्म हो गया है और सभी ने दोबारा पहले की तरह काम करना शुरू भी कर दिया है, इसलिए बिजली की मांग में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है। डॉक्टर नितिन राउत गुरुवार को नागपुर में पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। ग्रीष्म ऋतु के दौरान तापमान भी बढ़ गया है, नतीजतन नागरिकों के बीच बिजली की मांग में जबरदस्त बढ़ोतरी हुई है। वहीं त्योहारों के सीजन के चलते भी बिजली की मांग में बढ़ोतरी दर्ज की गई है, इसलिए मांग और आपूर्ति के बीच अंतर के लिए बाहर से बिजली का प्रबंध करने की आवश्यकता हो रही है। हालांकि कोयला कई जगहों पर उपलब्ध है, लेकिन ऐसे स्थानों में रेलवे रैक उपलब्ध नहीं है और जहां रैक है वहां कोयला उपलब्ध नहीं है। कपिल नगर पुलिस थाना अंतर्गत कामठी रोड स्थित मोहम्मद अली पेट्रोल पंप पर गुरुवार दोपहर कुछ लोगों ने हंगामा कर दिया। दरअसल उनका आरोप था कि पेट्रोल पंप में मिलने वाले डीजल में मिलावट की जा रही है, जिसके बाद इस घटना की जानकारी पुलिस के साथ ही भारत पेट्रोलियम कंपनी के अधिकारियों को दी गई। कंपनी के अधिकारियों ने पेट्रोल पंप पर पहुंचकर डीजल के कुछ सैंपल जांच के लिए लिए हैं, जिनकी रिपोर्ट 10 दिन के भीतर मिलने वाली है। हालांकि इस जांच रिपोर्ट में क्या निकलेगा ये तो वक्त ही बताएगा, परंतु इस घटना के बाद पेट्रोल पंप में कुछ समय के लिए माहौल जरूर गर्मा गया।
प्राप्त जानकारी के अनुसार कामठी रोड पर मोहम्मद अली पेट्रोल पंप है। गुरुवार सुबह शिकायतकर्ता सतविंदर सिंह अपनी कार में डीजल भरवाने के लिए इस पेट्रोल पंप में पहुंचे। डीजल भरवाने पर उन्हें डीजल में कुछ मिलावट होने की आशंका हुई, जिसके बाद उन्होंने हंगामा शुरू कर दिया। डीजल की गुणवत्ता को चेक करने के लिए कहा। मामला बिगड़ता देख इस घटना की जानकारी पुलिस नियंत्रण कक्ष को दी गई, जिसके बाद मौके पर पहुंचकर कपिल नगर पुलिस की टीम ने भारत पेट्रोलियम कंपनी के अधिकारियों को मौके पर बुलवाया। नागपुर महानगर पालिका के प्रशासक एवं आयुक्त राधाकृष्णन बी ने बुधवार को वर्ष 2022-23 का प्रस्तावित बजट पेश किया। निगम मुख्यालय स्थित छत्रपति शिवाजी महाराज प्रशासनिक भवन में आयुक्त भवन में आयोजित एक छोटे से कार्यक्रम में मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने 2684 करोड़ रुपए की आय एवं 2669 करोड़ रुपए के खर्च का बजट पेश किया। इस अवसर पर अपर आयुक्त दीपक कुमार मीणा, राम जोशी, मुख्य लेखा एवं वित्त अधिकारी विलीन खड़से मौजूद थे। मनपा प्रशासक राधाकृष्णन बी द्वारा प्रस्तुत इस वर्ष के बजट में स्वास्थ्य सुविधाएं, सड़कें, पानी की आपूर्ति, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, अध्यापन, स्ट्रीट लाइट सहित कई नए उपक्रमों पर जोर दिया गया है। वर्ष 2022-23 में किए जाने वाले विकास कार्यों की योजना बनाते समय उस कार्य की अत्यावश्यक उपयोगिता और आवश्यकता पर विशेष ध्यान दिया गया है और विशेष महत्व और अत्यावश्यक कार्यों को प्राथमिकता दी गई है। आयुक्त द्वारा प्रस्तुत बजट में कुल राजस्व व्यय 1518 करोड़ रुपए और पूंजीगत व्यय 1000 करोड़ रुपए का समावेश है। इनमें लोक निर्माण, अग्नि, स्वास्थ्य, बिजली, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन, जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी, सूचना एवं प्रौद्योगिकी के महत्वपूर्ण विभागों के लिए कुल राजस्व व्यय से अधिक पूंजीगत व्यय का आवंटन शामिल है। डालमिया सीमेंट इंडिया लिमिटेड एक भारतीय सीमेंट प्रमुख और डालमिया की सहायक कंपनी है, जो अपने ग्राहकों को उच्च गुणवत्ता वाले सीमेंट का चयन करने और खरीदने के लिए लगातार नए और चुस्त अवसर नियमित रूप से प्रदान करता आ रहा है। डालमिया भारत लिमिटेड ने नागपुर में अपने अभिनव उपभोक्ता ऐप डालमिया अपलोड को लॉन्च करने की घोषणा की है। इस ऐप के लॉन्च से डालमिया सीमेंट इंडिया लिमिटेड ने अपने खरीदारों के बदलते परिस्थितियों को अनुकूल अपनी उत्पाद रणनीति में बदलाव किया है, ऐसा कंपनी के डायरेक्टर ने कहा। ग्राहक अब डालमिया सीमेंट इंडिया लिमिटेड से सीधे जुड़ सकेंगे और बेहतर डील, शीघ्र डिलीवरी और अधिकतम छूट प्राप्त कर सकेंगे। ये ऐप अपने डायरेक्टर टू होम फीचर के साथ बेहतर रूप से डिलीवरी भी सुनिश्चित करता है। अब छोटे बिल्डर्स और स्वतंत्र बिल्डर्स भी पहले से काफी बेहतर तरीके से निर्णय लेने में सक्षम होंगे, जो उनकी बिल्डिंग की जरूरतों को बेहतर तरीके से पूरा करेगी। अतिरिक्त लाभ और जरूरी तकनीकी सहायता भी उपलब्ध होगी। DCBL के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हकीमुद्दीन अली ने कहा, हमारा ऐप डालमिया सीमेंट खरीदने वाले हमारे वर्तमान और भविष्य के ग्राहकों के लिए विकसित किया गया है। महानगर पालिका शहर में विभिन्न तरह की सेवा सुविधाएं मुहैया कराती है। इसमें सर्वाधिक महत्वपूर्ण सेवा अग्निशमन विभाग की ओर से दी जाती है, जो लोगों के जान माल को बचाता है।
शहर में लोगों की सुरक्षा के लिए दिन रात कार्य करने वाले अग्निशमन विभाग को अधिक सक्षम करने के लिए मनपा वचनबद्ध है। इसी दृष्टि से कार्य होने का विश्वास मनपा आयुक्त राधाकृष्णन बी ने जताया। गुरुवार को मनपा में अग्निशमन दिवस का आयोजन किया गया। अतिरिक्त आयुक्त दीपक कुमार मीणा, राम जोशी, निर्भय जैन, रविंद्र भेलावे, मुख्य अग्निशमन अधिकारी राजेंद्र उचके उपस्थित थे। इस दौरान अग्निशमन सेवा देते हुए शहीद हुए जवानों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई। आयुक्त ने कहा कि अग्निशमन कार्य गति से किए जाने वाला कार्य है। स्वयं की जान खतरे में डालकर अन्य की जान बचाने की जिम्मेदारी निभाते समय सेवा दे रहे जवानों की सुरक्षा को भी ध्यान में रखा जा रहा है। इसी दृष्टि से मनपा के बजट में सर्वाधिक निधि अग्निशमन विभाग को दिए जाने की जानकारी उन्होंने दी। उन्होंने कहा कि सुरक्षा कार्यों में जिम्मेदारी और खतरा किस तरह से रहता है, इसका भली भांति अनुभव है। शहर की लगातार बढ़ती जनसंख्या और शहरीकरण के चलते अग्निशमन विभाग पर सेवाओं का बोझ बढ़ता जा रहा है। श्री राम जन्मोत्सव समिति की ओर से 22 वर्षों से श्री राम जन्मोत्सव के उपलक्ष्य में सांस्कृतिक कार्यक्रमों का आयोजन किया जा रहा है। इस बार हिंदू नववर्ष गुड़ी पाड़वा से श्री राम नवमी तक विविध सांस्कृतिक कार्यक्रम व भव्य महाप्रसाद का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में मंत्री सुनील केदार, विधायक कृष्णा खोपड़े, संपर्क प्रमुख प्रमोद पेंडके, नगर सेवक प्रदीप पोहाणे, नगर सेविका सरिता कावले, डॉक्टर राजेश मुरकुटे, संगीता तलमले, पुरुषोत्तम हजारे, ये सभी मान्यवरों को सम्मानित चिन्ह देकर सत्कार किया गया। श्री राम दरबार में पूजन और आरती की गई। इस अवसर पर समिति के अध्यक्ष प्रदीप बंसल, उपाध्यक्ष ओम प्रकाश मैनानी, मार्गदर्शक श्रीकांत आगलावे, धीरज अग्रवाल, अशोक पटेल, उमेश प्रधान, अविनाश मैनानी, राजा मैनानी, मोहन पटेल, कांतिलाल वाघेला, दिनेश वाघेला, प्रवीण मकवाना, गौरीशंकर शाह, उमाशंकर शाह, बाबूलाल तिवारी, जेठू पुरोहित, अनंतराम फुंडे, नरेंद्र पगाड़े, तीतेश रासेकर, प्रमोद बाकरे, दिलीप जायसवाल आदि सदस्यगण उपस्थित थे। भगवान महावीर जन्म कल्याणक महोत्सव का आयोजन श्री सैतवाल जैन संगठन मंडल द्वारा महावीर नगर स्थित मंदिर में किया गया। सुबह महावीर नगर परिसर में शोभा यात्रा और पालकी निकाली गई। अखिल भारतीय पुलक मंच परिवार द्वारा भगवान महावीर के जन्मोत्सव की झांकी निकाली गई। बाहुबली इवेंट मैनेजमेंट द्वारा झांकी निकाली गई। मंदिर में पहुंचने के बाद भगवान महावीर की प्रतिमा का पंचामृत अभिषेक किया गया। विभिन्न प्रतियोगिताओं के विजेताओं को सम्मानित किया गया। पुलक मंच परिवार के राजेश फुलंबरकर, माज महावीर नगर के हर्षद महात्मे, संदीप पंडित, प्रदीप तुपकर एवं उनके परिवार द्वारा प्रसाद वितरण की व्यवस्था की गई थी। इस अवसर पर चंद्रकांत लोखंडे, प्रकाश मारवड़कर, श्रीकांत मानेकर, प्रवीण भेलांडे, शरद वेखंडे, सुभाष मचाले, प्रशांत सवाने, विशाल चाणेकर, विनय सावलकर, मनोज बंड, गौरव अवथनकर, नीरज पळसापुरे, अमोल भुसारी, उमेश फुलंबरकर, अनंतराव शिवणकर, प्रणय बंड, अजित कहाते, विजय सोईतकर, प्रदीप काटोलकर, पराग पोहरे, संदीप पंडित, डॉक्टर रविंद्र भुसारी, रजनीश जैन, विकास रावणे आदि उपस्थित थे।
तत्कालीन भाजपा सरकार ने अपने कार्यकाल में दावा किया था कि विदर्भ का सारा बैकलॉग पूरा कर दिया गया है। केंद्रीय मंत्री नितिन गडकरी द्वारा सड़कों का जाल बिछाने का जो काम किया गया, उससे ये तो समझा जा सकता है कि सड़कों का बैकलॉग पूरा किया गया, लेकिन विदर्भ भर में सिंचाई का बैकलॉग अभी तक पूरा नहीं किया गया है, जिससे सिंचित जमीन का रकबा नहीं बढ़ रहा है और किसानों के साथ अन्याय हो रहा है। गोसी खुर्द प्रकल्प तो बीते 40 वर्षों में अब तक पूरा नहीं किया जा सका। खेतों को पानी देने के लिए नहरों का निर्माण तक आधा अधूरा है, जिसके चलते पानी का स्टॉक होने के बावजूद इसका उपयोग नहीं हो पा रहा है। ये छिपा नहीं है कि विदर्भ के साथ पश्चिम महाराष्ट्र के नेता दशकों से भेदभाव करते आए हैं। अब तीन दलों की सरकार भी उसी राह पर चल रही है। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने पिछले वर्ष गोसीखुर्द प्रकल्प का दौरा किया था और उन्होंने इस प्रोजेक्ट को 3 वर्ष में पूरा करने की घोषणा भी की थी। इसके लिए विभाग ने 5,800 करोड़ रुपयों की मांग का प्रस्ताव भेजा था ताकि प्रकल्प की अधूरी और जरूरत की नहरों का निर्माण किया जा सके। लेकिन उप मुख्यमंत्री व वित्त मंत्री अजित पवार ने गोसीखुर्द के लिए मात्र 1,000 करोड़ रुपयों को ही मंजूरी दी है। सकल जैन समाज द्वारा चैत्र शुक्ल त्रयोदशी को जैन धर्म के 24वें तीर्थकार भगवान महावीर का 2621वां जन्म कल्याण महोत्सव बड़े हर्षोल्लास एवं उत्साह के साथ मनाया गया। कोरोना महामारी के कारण 2 वर्षों से कोई बड़े आयोजन नहीं हो पा रहे थे। इसी वर्ष वर्धमान नगर से प्रभात फेरी सुबह निकाली गई, जिसमें सुपार्श्व गांधी, अरिहंत मुनोत, विद्युत पितलिया, मौलिक पारख, दिया आंबड़, नायशा आंबड़, किट्टू आंबड़ आदि बच्चों ने भगवान महावीर स्वामी के संदेश एवं जयकारों से सभी को मंत्रमुग्ध कर दिया। महामेट्रो के रीच 4 अंतर्गत कस्तूरचंद पार्क से ऑटोमोटिव चौक मार्ग के बीच स्थित गड्डी गोदाम में लोड टेस्ट सफलतापूर्वक की गई। लोड टेस्ट अंतर्गत 460 टन वजन की चीजों को मेट्रो ट्रेन के साथ साथ ट्रैक पर रखा गया। 2 मेट्रो ट्रेन का इस्तेमाल इसके लिए किया गया। वायडक्ट की मजबूती को जांचने के लिए ये परीक्षण किया जाता है। मेट्रो अधिकारियों ने टेस्ट के परिणाम पर संतोष जताया है।
तो नागपुर हलचल में आज इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।